नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में आपको मैं एकदम बढ़िया सी रेसिपी बताने जा रही हूँ। देखिए, ये जो मसूर दाल है, आप इसे हमेशा ही खाते होंगे किसी ना किसी तौर से, किसी ना किसी तरीके से, और हम दाल तो रोज़ाना बनाते ही हैं घर पर। आज मैंने सोचा कि आज दाल नहीं बनाते हैं, बनाते हैं मसूर दाल का ये बढ़िया सा भरता जो राइस के साथ इतना बढ़िया लगता है ना, झटपट से भी बन जाता है। उसके लिए मैंने एक कप मसूर दाल को तीन से चार पानी से वॉश कर लिया और दस मिनट के लिए मैंने इसे भिगो के रख दिया था। उसके बाद गैस को ऑन करेंगे, प्रेशर कुकर रख देंगे और ये जो भिगोई हुई दाल है वो हमें डाल देनी है। इसी के साथ ना इसके अंदर हम डाल देंगे सिर्फ एक कप जितना ही पानी, एक कप जितना पानी डाल दें, एक से दो कप, और दो सीटी आने तक पका ले। जैसे पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए, ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है, बस इस तरह से दाल हो गई, साइड में रख देंगे। एक कढ़ाई में मैंने सिर्फ आधी चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो दो सूखी लाल मिर्च डाल दें और इसे थोड़ा सा भून लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सूखी लाल मिर्च है ना, अच्छे से भुन गई, तो इसे हम निकाल लेंगे और वही तेल में हम डाल देंगे तीन से चार लहसुन की कलियाँ और दो बारीक कटे हुए प्याज। ऐसे हमें भून लेना है। प्याज को एकदम ज़्यादा लाल नहीं करना है, पर हल्का सा लाल होना चाहिए प्याज। लगभग एक से दो मिनट तक ही भूनना है। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर ले और गैस को बंद कर लें। अब ये जो हमने दो सूखी लाल मिर्च को भूना था ना, इसे आपको हाथों से तोड़ लेना है। आपने देखिए भून लिया ना तो काफ़ी आसानी से ये टूट जाती है। उसके बाद जो हमने ये दाल पकाई थी, देखिए ये वाली जो दाल हमने कुकर में पकाई थी, इसे हमें मसल लेना है। ध्यान रखिए ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि भरता है, दाल नहीं बनानी है हमें, दाल का भरता बनाना है, तो पकाते वक्त दाल में पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना है। अब ये पकी हुई जो हमने दाल मैश करके रखी है ना, वो डाल दें। जो तड़का बनाया था लहसुन प्याज का, वो थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। अब इसके अंदर हम मेन इंग्रेडिएंट आता है एक चम्मच सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल और एक बारीक कटा हुआ कच्चा प्याज। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद हम थोड़ा सा लेंगे और एक बॉल बना लेंगे। ये जो भरता है आपको देखिए देखने में और सुनने में अजीब लग रहा होगा कि दाल का भरता कैसा होता है, पर सच बता रही हूँ, जब भी आपको कुछ मज़ेदार सा खाना है, साथ ही साथ हेल्दी खाना है, तो आप ये बना सकते हैं। ये जो मसूर दाल का जो भरता है इतना टेस्टी लगता है ना, मैं तो ऐसे बनाती हूँ, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद है। एक ये ऐसी रेसिपी है और ख़ास करके इसे मैं खाती हूँ और इसे खाया जाता है राइस के साथ। ये जो वाइट राइस बनते हैं जिसके अंदर सिर्फ हम नमक और पानी डालकर पकाते हैं, तो बस ये चावल इस तरह से ले लीजिए और साथ ही साथ ये भरता, और चावल के ऊपर थोड़ा सा घी डालें। गर्मा गर्म चावल के साथ ये भरता खाए, कंफर्ट फूड तो है ही, साथ ही साथ हेल्दी भी है। ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.